Daily current news में अभी की खबर है, भारत छोड़ो आंदोलन की वर्षगांठ। आज यानी 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की वर्षगांठ है। आज ही के दिन 1942 में बॉम्बे में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सत्र में Mahatma Gandhi ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया था। गांधी जी ने ग्वालियर टैंक मैदान में अपने भाषण में करो या मरो का आह्वान किया, जिसे अब अगस्त क्रांति मैदान के नाम से जाना जाता है। गौरतलब है कि 9 अगस्त 1942 को गांधी जी को कई कांग्रेस नेताओं के साथ ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार कर लिया था। यह साम्राज्यवाद के खिलाफ सबसे बड़े राष्ट्रवादी विद्रोहों में से एक था। इस आंदोलन के कारण शीर्ष नेतृत्व की गिरफ्तारी होने से जन आक्रोश ने भारत के कई हिस्सों में सरकारी संस्थानों पर हमला कर दिया। राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में इसे अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष की तीसरी महान लहर के रूप में वर्णित किया जाता है। स्वतंत्रता आंदोलन की ग्रैंड ओल्ड लेडी के रूप में लोकप्रिय अरुणा आसफ अली को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में भारतीय ध्वज फहराने के लिए जाना जाता है। भारत छोड़ो का नारा एक समाजवादी और ट्रेड यूनियनवादी यूसुफ मेहरअली के द्वारा गढ़ा गया था, जिन्होंने मुंबई के मेयर के रूप में भी काम किया था। मेहर अली ने साइमन गो बैक का नारा भी गढ़ा था।
पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक. ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे दृष्टि पीसीएस चैनल पर प्रसारित होता है।